नमस्कार मित्रों, आरोग्य जीवन यात्रा में आप सबका स्वागत है। मैं नेचुरोपैथ ग्रीन डॉक्टर राजेश पटेल बोलता हूँ। मैं बेसिकली सिविल इंजीनियर हूँ और योगा मास्टर भी हूँ और मैंने फूड एंड न्यूट्रिशन का भी अभ्यास किया है। मैंने नेचुरोपैथी की भी पढ़ाई की है। तो हम यहाँ नेचुरल डाइट सिस्टम यानी कि प्राकृतिक आहार पद्धति पे हम चर्चाएँ करते रहते हैं। मैं अपने आप को ग्रीन डॉक्टर इसीलिए बोलता हूँ कि आम डॉक्टर जो एलोपैथी वाले हैं उन लोगों का सिग्नल सिंबल जो है वो रेड कलर का है, यानी कि एलोपैथी दवाई जो है वो साइड इफेक्ट वाली होती है, वो जोखिम वाली होती है। और हमारी जो सिस्टम है इसमें कोई दवाई है नहीं और खान पीन में ही ध्यान रखना है, तो आपको इसका कोई जोखिम नहीं है। तो हमारी जो पुरानी परंपरा है, सांस्कृतिक परंपरा, योग है, आयुर्वेद है, नेचुरोपैथी है, वो सब जो है वो बिना साइड इफेक्ट वाली है, जोखिम वाली नहीं है। इसीलिए इसमें प्रैक्टिस करने वाले सारे डॉक्टर्स को मैं रिक्वेस्ट करता हूँ कि वो अपना लोगो ग्रीन कलर का रखे रेड की जगह। रेड कलर ऐसे भी डेंजर की निशानी है। तो योगाहार का मतलब ही है आहार का इंजीनियरिंग। कुदरत के नियमों को समझ लो तो शरीर में समस्याएं आएगी नहीं और आई है तो निकल जाएगी। तो आरोग्य का पंचामृत, यहाँ मैं पांच बातें आपको बताना चाहूंगा कि बीमारी क्यों आती है, कैसे निकाली जा सकती है। तो पहला मुद्दा ये है कि बीमारी क्यों आती है कि बिना चबाए, क्योंकि चबाने का टाइम नहीं देते हो, तो बिना चबाया पकाया यानी कि एसिडिक खुराक आप तीनों टाइम खाओगे जरूरत से ज्यादा तो आपको बीमारी आएगी। सिंपल सा लॉजिक है, इसके पीछे दूसरी कुछ समझने का जरूरत ही नहीं है। आपको बीमारी है तो ये यही कारण है, इसके अलावा कुछ नहीं है। दूसरा मुद्दा है, बीमारी नहीं आती है तो कच्चे यानी कि अल्कलाइन खुराक को चबा चबा के खाने से जरूरत के हिसाब से, जितनी जरूरत है इतना खाइए, चबा चबा के खाइए, कच्चा खाइए, तो आपको बीमारी आएगी ही नहीं। तीसरा मुद्दा, अब बीमारी आ चुकी है तो उसको निकालना है तो दो ही काम करना है, सफाई और योग्य खुराक, न्यूट्रिशन के जरूरत के हिसाब से खुराक दे दीजिए। तो यहाँ आपको शरीर की सफाई यानी कि उपवास करना है और साथ में न्यूट्रिशन वाला खुराक खाना है जो शरीर को रिपेयरिंग करे, मेंटेनेंस करे, तो इससे बीमारी जा सकती है।
रोग से बचने के लिए चौथा मुद्दा है कि भी शरीर में शरीर में कचरा इकट्ठा नहीं दो, होने दो। तो इसके लिए आप एनिमा लेते रहो, मलशुद्धि का प्रयोग कीजिए, आपका पेट, आपकी आंतों को सफाई रखो और खून को साफ रखने के लिए इंटरमीडिएट फास्टिंग कीजिए, यानी कि 24 में से 8-10 घंटा ही खाइए, बाकी के 14-16 घंटा मत खाइए। और आप बीमार है तो डेयरी प्रोडक्ट छोड़ दीजिए। बस ये पांच मुद्दे ही शरीर को लागू होते हैं। तो ये पांच मुद्दे का पूरा चार्ट है जिसमें शरीर की खुराक, शरीर का सफाई और शरीर की सावधानी, ये तीन मेन टॉपिक है, उसके ऊपर आठ मुद्दे हैं जो आपके शरीर को लागू होते हैं। उसको डीप में आपको समझ लेना बहुत जरूरी है। तो ये आहार का इंजीनियरिंग पूरा चार्ट यहाँ मैंने एक ही चित्र में कवर किया है, इसमें सारे टॉपिक आ जाते हैं, आप ये पूरा देख सकते हो और याद रखना है आपको, क्योंकि आपकी शरीर में कहाँ कचरा इकट्ठा होता है, शरीर में से कचरा कैसे निकालना है, खुराक कैसा चाहिए, कैसे किस तरह देना है, कौन सी क्वालिटी देना है, आ, कितने प्रकार का खुराक देना है, और आप जो स्वाद खाओगे वो भी आपके शरीर में क्या काम करेगा वो आपको पता होना चाहिए, और शरीर के कारीगर कहाँ से मिलेंगे वो भी आपको पता होना चाहिए। तो मेरी ये सारी बातें आपको अच्छी तरह समझनी है तो मेरी योगाहार यूट्यूब चैनल है जिसके ऊपर पूरा योगाहार का कोर्स का प्लेलिस्ट है, ये सारे वीडियो एक एक करके देख ले। जो नए हैं इनको खास मैं रिक्वेस्ट करूंगा वो देख ले। कल हमने बाबा के प्रश्नों पे चर्चा की थी, चौदह नंबर का सवाल था, एलोपैथी के पास पार्किंसन का निर्दोष स्थायी समाधान क्या है? तो पार्किंसन का निर्दोष स्थायी समाधान एलोपैथी के पास है ही नहीं, और आयुर्वेद में बेनिफिट थोड़े थोड़े मिलते हैं, उनकी काफी दवाइयाँ है, हिमालय कंपनी बनाती है, पतंजलि वाले बनाते हैं, तो वो बेनिफिट देते हैं। लेकिन हम तो क्या बोलते हैं कि शरीर को ठीक ही कर लो, मेंटेन कर लो, तो पार्किंसन आहार से ही ठीक हो सकती है। तो आहार में क्या खाना है वो कल हमने आपको सारी बातें बताई थी। आज का प्रश्न है पंद्रह नंबर का, बाबा पूछ रहे हैं कि साइड इफेक्ट रहित कब्ज यानी कि कॉन्स्टिपेशन, गैस, एसिडी का फार्म एसिडिटी का फार्मा इंडस्ट्री के पास इसका स्थायी समाधान क्या है? तो ये सबसे कॉमन बीमारी है, सब व्यक्तियों में होती है। गैस होना, कॉन्स्टिपेशन होना और एसिडिटी होना, ये करीब 80 परसेंट लोगों को ये इसमें से कोई एक तो बीमारी होती है, होती है, होती है। 20 परसेंट ही लोग ऐसे मिलते हैं जिनको ये तीन में से एक नहीं है, ऐसे आपको बहुत कम मिलेंगे। सब लोगों को समस्याएं है। तो ये तीन शब्द है, कॉन्स्टिपेशन, गैस और एसिडिटी।
किसको बोलते हैं हम? तो कॉन्स्टिपेशन का मतलब क्या है कि आपको पेट खुलासा बंद साफ न हो, उसको हम कॉन्स्टिपेशन बोलते हैं। पेट भरा भरा लगे, टॉयलेट यानी कि मल त्याग अच्छी तरह न होए, नेचुरल कॉल आए नहीं, तो ये सारी कॉन्स्टिपेशन की व्याख्या में आते हैं। गैस का मतलब क्या है कि आपको तीन जगह गैस हो सकता है। एक स्टमक में, स्टमक में होने वाला गैस आपके स्टमक में फूलता है और ऊपर की टाइप आपके जो लीवर है, हृदय है, वहां प्रेशर करता है। तो वो प्रेशर तभी होता है क्योंकि हमारा जो स्टमक होता है, जठर और अन्ननली, उसके बीच में जॉइंट पे एक वाल्व होता है। हम खुराक खाते हैं तो नीचे जा सकता है, लेकिन जठर में से वापस अन्ननली में नहीं आ सकता। तो एक नॉन रिटर्न वाल्व होता है अन्ननली और जठर के जॉइंट पे। अब जठर में गैस हो गया है तो वो वाल्व जो है वो आपको वापिस हवा बाहर नहीं आने देगा, तो जठर फैला जा, फैलता जाएगा, फूलेगा। तो उसका प्रेशर कहाँ आएगा? आपके फेफड़ों में, आपके लीवर में, आपको आपके हृदय में। फिर आपको वहां पेन होगा, हाँ, और कई बार तो वो गैस ऊपर भी चढ़ता है, हाँ, तो वो मगज तक चला जाता है। तो ये जो है वो स्टमक वाला गैस है। दूसरा गैस होता है वो है आपकी छोटी आंत। अब छोटी आंत 30 फीट लंबी है, मान लो 15 फीट की जगह जो है लोकेशन है, वहां आपको गैस हो गया तो नहीं आगे मुंह की तरफ आ सकता, नहीं पीछे की तरफ जा सकता, वो बीच वाला है और वो पेट ही को फुलाता है, पेट फूल जाता है, हाँ, एकदम ज्यादा फुग्गे की तरह फूल जाता है और आप सहन नहीं कर पाते हैं उसको। जो पेशेंट होता है उसको उलट सुलट लेटे रहता है, घूमता रहता है, लेकिन उसको आराम नहीं रहता है। तो दूसरी जगह होती है आपकी छोटी आंत में, और तीसरी जगह होती है आपकी बड़ी आंत में। अब बड़ी आंत में राइट साइड हो और लेफ्ट साइड हो, राइट साइड वाला ज्यादा पेन करता है, राइट लेफ्ट साइड वाला तो क्या है मल मार के नजदीक है, तो वो धड़ाके बंद आवाज करके बाहर निकल जाता है, तो आपको रिलीफ हो जाती है। तो जो बड़ी आंत का जो गैस है वो आप आपको हो जाए तो आपको कुछ करना नहीं है, आप सिर्फ जमीन पे या बेड में लेट जाइए, हाँ, सोफे में, और उलट सुलट ऐसे राइट साइड लेफ्ट साइड ऐसे घूमते रहो, तो धीरे धीरे करके उसमें आपको रिलीफ हो सकती है। लेकिन वो जठर वाला और छोटी आंत वाला जो गैस है वो बहुत पेनफुल है, बहुत ज्यादा हैरान करने वाला है। तो ये रही बात गैस की। एसिडिटी क्या है? तो एसिडिटी जो है वो आपके जठर में पित्त ज्यादा इकट्ठा हो जाता है, एसिड ज्यादा हो जाता है, तो आपको जठर में जलन होती है और ज्यादा एसिड रहने के कारण आपकी जठर के अंदर अल्सर हो जाते हैं, चांदे पड़ जाते हैं। हाँ, तो वो स्किन जो है अंदर की जठर की बहुत सेंसिटिव है। अब इसके अंदर अल्सर हो जाते हैं तो ब्लीडिंग होना चालू हो जाता है, बहुत जलन होती है, तो वो उसको एसिडिटी बोलते हैं। और ज्यादा एसिडिटी वाले लोगों की आंतों में भी अल्सर हो जाते हैं और छेक छोट बड़ी आंत तक हो जाते हैं, तो उन लोगों की तो हालत बहुत खराब हो जाती है। तो ये क्यों होता है? तो इसके पीछे आ, समझना है कि क्यों समस्याएं आती है। अब क्यों होता है तो इसके पीछे सबसे पहले कब्ज। कब्ज तभी होता है जब आप चबा के नहीं खाते हो। भगवान ने, ऊपर वाले ने जितने शाकाहारी प्राणी बनाए हैं, सब प्राणियां छोटा खरगोश से लेके गाय भैंस तक की, हाँ, ऊंट तक की, हाँ, कैमल, ऊंट बड़ा, जिराफ तक के जितने भी शाकाहारी प्राणी हैं वो चबा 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 करके जुगाली कर कर करके, हाँ, वागुरवानु के गुजराती में तो चबा चबा करके रस करके ही खाते हैं। उन लोगों को कोई कॉन्स्टिपेशन नहीं है, वो खाते हैं उतनी बार टॉयलेट करते रहते हैं। एक मनुष्य ही ऐसा प्राणी है जो खाने के लिए समय नहीं देता है। दुनिया भर के सारे काम के लिए टाइम है, लेकिन खाने का टाइम नहीं है उनके पास। ये धरती पे रहने वाले कोई भी व्यक्ति हो, चाहे मोटा बड़ा नेता हो, हाँ, कोई भी देश का प्रमुख हो या बड़ा प्रधान हो, चाहे बड़ा डॉक्टर हो, चाहे बड़ा धर्म का गुरु हो, चाहे बड़ा इंजीनियर हो, चाहे बड़ा वकील हो, और चाहे बड़ा किसी भी प्रकार का हाँ, नामी व्यक्ति हो, हर धरती पे रहने वाले हर व्यक्ति पढ़ा लिखा हो या अभण हो, हाँ, शहर में रहता हो या जंगल में रहता हो, कोई भी मनुष्य को अपने शरीर को ठीक रखना है तो उसको तीन ऐसे कर्म है शरीर ठीक रखने के लिए। वो तीन कर्म में से किसी एक कर्म को समय देना कंपलसरी है शरीर ठीक रखने के लिए, व्यक्ति कोई भी हो। पहला है चबा के खाने का समय देना पड़ेगा, पहला कर्म ये है, उसके पास इसके पीछे समय देना पड़ेगा। अच्छा, कोई व्यक्ति बोलता है मैं बहुत बिजी हूँ, मुझे चबा के खाने का टाइम नहीं है, मेरे पास तो एक एक मिनट का आ, सवाल होता है, मेरे पास इतने फालतू समय आ, काम के लिए समय नहीं है, तो उसको उनका शरीर ठीक रखने के लिए दूसरा है योगा एक्सरसाइज करनी पड़ेगी, कसरत करनी पड़ेगी, तभी वो ठीक रह पाएगा।
और कोई बोलता है कि भाई मुझे तो एक्सरसाइज का, योगा करने का भी टाइम नहीं है, तो उसको तीसरा किसको समय देना पड़ेगा? लंबा अच्छा जीना है तो डॉक्टर को समय देना पड़ेगा। कोई बोले भाई मुझे तो चबाने का भी टाइम नहीं है, मुझे तो योगा एक्सरसाइज मजदूरी करने का भी टाइम नहीं है और डॉक्टर के पास भी जाने का टाइम नहीं है, तो कहाँ जाना पड़ेगा? स्मशान में। ऊपर तो पता नहीं भगवान बुलाता है नहीं बुलाता है, लेकिन स्मशान तक तो चला जाना पड़ेगा, जल्दी ही जाना पड़ेगा। ये धरती पे रहने वाला कोई भी मनुष्य किसी भी पोजीशन वाला हो, उसको ये तीन कर्म शरीर ठीक रखने के लिए जो है उसमें से किसी एक को समय देना कंपलसरी है। चबा के खाइए तो वो दूसरे दो को टाइम देने की जरूरत ही नहीं पड़ेगी। हाँ, आप धीरे धीरे चबा के खाइए, आपको एक्सरसाइज योगा भी नहीं करना पड़ेगा और नहीं आपको डॉक्टर के पास जाना पड़ेगा। और हम ये एक्सपीरियंस कर चुके हैं। हाँ, दोपहर को भी खाने बैठते हैं तो एक घंटा देते हैं समय, रात का खाने के लिए भी एक घंटा देते हैं। दो घंटा खाने का निकाल दो तो योगा एक्सरसाइज भी जरूरत नहीं है, डॉक्टर के पास जाने की जरूरत नहीं है। बहुत काम की चीज है। आप चबा के खाने का समय नहीं दे सकते हो तो आपको ये धरती पे जीने का अधिकार भी नहीं है। मैं तो यही सीधा बोलता हूँ, उन लोगों को तो दवाई भी नहीं करवानी चाहिए और हॉस्पिटल के खर्चे भी नहीं देने चाहिए। और इतने खर्च, ऐसे पैसे ले लो इतने ज्यादा कि वो चबा के खाने का सीख ले, बीमार ही क्यों पड़े। आप आपके अड़ोस पड़ोस में, आपके सगा संबंधी में ऐसे कई लोग मिल जाएंगे, उनकी उम्र अस्सी अस्सी साल हो चुकी है और उन लोगों को एक भी दवाई नहीं है, नहीं बीपी की है, नहीं डायबिटीज की है, नहीं जॉइंट पेन की है, किसी भी प्रकार की दवाई नहीं है। ऐसे आपको डगलाबंद मिल जाएंगे, आपको ढूंढना पड़ेगा। तो ये लोग जो है, इन लोगों को ऐसे क्यों है, क्यों ऐसे लोग हैं जो लोग बीमार ही नहीं है? तो आप ही खुद ढूंढ लेना, आपके घर में भी ऐसे लोग होंगे तो आप उनकी खाने पीने की हैबिट चेक करोगे ना, तो आपको पता चल जाएगा कि वो चबा चबा के खाते होंगे, चबा चबा के धीरे धीरे समय देते खाते हैं। तो कॉन्स्टिपेशन ही सारी बीमारी की जड़ है। हाँ, कॉन्स्टिपेशन, कॉन्स्टिपेशन से बचिए, कब्ज से बच जाइए, समस्या ही नहीं रहेगी। न रहेगा बांस, न बजेगी बांसुरी। शरीर को ठीक रखने के लिए सबसे पहले ये सीख लो। दूसरा सीखो नहीं सीखो, तेल लेने गया, लेकिन चबा के खाने की आदत डाल दीजिए। आप बच्चों लोगों को भी सिखा लीजिए, और जो लोग चबा के खाना सीख लेंगे उन लोगों को कभी भी बीमारी नहीं आएगी, गारंटेड है।
तो कब्ज तभी होता है जब आप चबा के नहीं खाते। अब चबा के नहीं खाते हैं तो क्या होता है, मान लो सींग दाना मूंगफली का बिना चबाया जठर में चला गया। अब जठर में, आपके जठर में पहुंच तो गया और बाद में पता चले चबाने का रह गया, तो क्या मुंह में वापिस लाओगे चबाने के लिए? ऐसा तो कर नहीं सकते। वो दूसरे प्राणी तो घास खाया हुआ वापिस ला सकते हैं चबाने के लिए, एक मनुष्य नहीं ऐसा कर सकता है। तो वो सिंगदाना जठर में गया तो आपके जठर में क्या ब्लेंडर मिक्सर है क्या क्रश करने के लिए? ऐसा तो कुछ है नहीं। तो वो सिंगदाना कहाँ जाएगा? छोटी आंत में। अच्छा, छोटी आंत कितनी लंबी होती है? तीस फीट। कितनी जगह? इतनी दो हाथ जैसी पहली जितनी जगह में तीस फीट आंत समाई है। अब वो तीस फीट कब समा पाएगी? मोटी जाड़ी होगी या पतली? पतली। आपकी जो लास्ट फिंगर है ना, इससे भी पतली होती है। इसकी अंदर का रास्ता तो इससे आधा होता है, ये इससे आधा अपनी पेन जैसा होता है, बॉल पेन होती है ना, इतना पतला। अब उसमें सींग दाना जाएगा तो क्या होगा? फंसेगा ना। क्या आपने धक्का देने वाले रखे हैं क्या? और वो सींग दाने को तीस फीट धक्का देना है, आंत बेचारी कब दे पाएगी? कॉन्स्टिपेशन नहीं करेगा तो क्या करेगा? हाँ, थोड़ी तो बातें समझो। पागलों की तरह खाते हैं, कुत्ता पीछे पड़ा है, हाँ, हाँ, पांच मिनट में खाना पूरा। आप बीमार हो इसका मतलब है खाने में टाइम नहीं दे रहे हो। तो कॉन्स्टिपेशन ही सबसे सारे रोगों की जड़ है। आप कॉन्स्टिपेशन होने ही नहीं दो, नहीं गैस होगा नहीं एसिडिटी होगा, समस्या ही खत्म। अच्छा, गैस कब होती है? पकाया खुराक बिना चबाए तीनों टाइम खाना, ज्यादा डेयरी प्रोडक्ट खाना, बासी खुराक ज्यादा खाने का, सड़े हुए फल ज्यादा खाने के, तो ये सारे गैस करने वाली चीजें हैं। हाँ, ये सारे ये एक कच्चे में भी लोग फल लाते हैं खाने के लिए, लेकिन क्या करते हैं, एक साथ ज्यादा लाते हैं, जो बिगड़ता जाता है उसको खाते रहते हैं। तो लाए हैं तब अच्छे फल है, और पूरा करते हैं तो हर रोज बिगड़ता है, उसी को ही खाते रहते हैं, बिगाड़ बिगाड़ के खा रहे हो, भी गैस नहीं करेगा तो क्या करेगा? कच्चा खाने के बाद भी गैस हो सकती है। आप ऐसे सड़े हुए फल खाओगे तो गैस होगी, ठीक है। पकाया खुराक ज्यादा खाओगे तो भी गैस होगी। दाल, दाल को उबाल उबाल के खाओ और खाने के बाद शरीर को कसरत ही नहीं कराओ, मेहनत नहीं कराओगे तो वो भी गैस करेगी। प्रोटीन युक्त खुराक जो होता है वो भी गैस करने के लिए पीछे जिम्मेदार होता है। प्रोटीन जल्दी सड़ जाता है, तो सड़न ही तो गैस है। बैक्टीरिया खाते हैं खुराक सड़ा हुआ और वो गैस पैदा करते हैं, वो आपके पेट में बढ़ता है, आपकी आंतों में बढ़ता है, जठर में बढ़ता है।
तो ये गैस की समस्या है, ठीक है, ये गैस के पीछे कारण है। एसिडिटी कब होती है? तो चाय, सब लोगों को चाय बिना तो चलता नहीं है। सबसे ज्यादा एसिडिटी करने वाला कोई भी खुराक है तो वो है चाय। हाँ, चाय के ऊपर बहुत रिसर्च हो चुका है, कई डॉक्टरों ने अपने पुस्तकें लिखे हैं और ये दुनिया की सारी हॉस्पिटल को चला, चलाने में सबसे ज्यादा कोई रोल है तो वो है चाय का। हाँ, और उबाल उबाल के पीने की आदत। हाँ, चाय पीने का तरीका भी पता नहीं है कैसे पीनी चाहिए। अंग्रेज लोग चाय ले आए इंडिया में, इसके पहले तो था नहीं। आपने रामायण महाभारत में कहीं सुना कि भगवान राम वनवास गए थे तो चाय की किटली लेके गए थे? हाँ, अंग्रेज ले आए, लेकिन अंग्रेज कैसी तरह चाय पीते वो भी पता नहीं। हम तो चाय डालते हैं, बरोबर उबालते हैं, फिर उसके अंदर शुगर डालते हैं, उसको भी उबालते हैं, और दूध भी उबाला हुआ है, दो तीन बार उबाला हुआ ही डालते हैं, तीनों जहर करके पी रहे हैं। और इतनी एसिडिटी करता है कि शरीर में, हाँ, ठीक, शरीर को ठीक होने ही नहीं देता है। तो ज्यादा चाय पीना, पैकेज फूड खाना, हाँ, ज्यादा खट्टे और तीखे खुराक खाना, हाँ, एसिडिक खुराक ज्यादा खाना, वो सब जो है पैकेज फूड से लेके, हाँ, ये कोल्ड ड्रिंक वो भी एसिडिक है। तो ये सारी चीजें आपको एसिडिटी करते हैं। एसिडिटी ऐसे नहीं आती है, दूसरे प्राणियों को एसिडिटी नहीं होती है, मनुष्य को ही क्यों होती है? तली हुई ज्यादा चीजें, तीखी ज्यादा ज्यादा चीजें, मसालेदार चीजें खाता खाता रहोगे। ये कोरोना के टाइम में लोगों ने कोरोना से बचने के लिए मसाले को उबाल उबाल के, हाँ, काढ़े कर करके पिए, हाँ, मुंह में छाले हो गए, जठर में छाले पड़ गए, आंतों में छाले हो गए। क्या कर रहे हो? लोगों को पता ही नहीं है कितना खाना चाहिए, कितनी शरीर को जरूरत है। शरीर को सुनना ही नहीं आता है आप लोगों को। बहरे हो लोग, दुनिया को सुन रहे हो, अपने शरीर को सुन नहीं पाते हो। शरीर क्या बोल रहा है? अब अपने आप को सुन नहीं पाते हो तो दूसरे को सुनने का क्या मतलब है? क्या आप क्या पाओगे? आपको तो कोई फायदा होने वाला नहीं है, आपके जीवन में शांति होने वाली नहीं है। जब तक आप शरीर को सुनना नहीं सीख लोगे अपने आप को, तब तक आपके जीवन में शांति नहीं आने वाली है। हाँ, आपका जीवन नर्क समान ही रहने वाला है। शरीर को सुनो, शरीर क्या बोलता है उसको सुनने को रखो, नहीं आता है तो सीख लो, ठीक है। तो ये कब्ज गैस एसिडिटी होने के कारण है। एलोपैथी वाले तो क्या करते हैं, दवाई के अलावा उसके पास कुछ नहीं है, वो भी रासायनिक प्रक्रिया से बनी हुई एलोपैथी की रासायनिक ही दवाई ही होती है। तो ये सारी दवाइयाँ आपको नुकसान करते हैं। हाँ, जी घबराता है, उसकी साइड इफेक्ट होती है। हाँ, कई दवाइयों का कॉन्स्टिपेशन भी होता है, डायरिया हो जाता है, हेडेक होता है और कई कई प्रकार की साइड इफेक्ट होती है। और हर रोज ये, ये सारी, सारी दवाइयाँ खाने से नए नए रोग पैदा होते हैं।
हाँ तो एलोपैथी की दवाइयाँ तो गैस, कब्ज और एसिडिटी के लिए खाने ही नहीं चाहिए, वो तो खाने ही नहीं चाहिए, ठीक है। खानी है तो आयुर्वेद की खाइए, हाँ वो भी साइड इफेक्ट तो करती ही है। हाँ बड़ी बड़ी कंपनियों ने पेट साफ करने वाले बहुत बनाए हैं। हाँ कायम चूर्ण हमारा गुजरात का भावनगर का तो बहुत पूरे इंडिया में सबसे ज्यादा पुरानी कंपनी है। हाँ तो ये सब बिकता है। हाँ त्रिफला होता है, हल्दे होता है, ये सब गुल कोई लोग खाते हैं। तो ये घर में भी गैस की होती है, आप तड़का लगाते हो हींग, हाँ गैस का अक्सर रामबाण इलाज, इमरजेंसी में तुरंत आपको राहत कर ले। लेकिन आप हर रोज हींग खाते रहो तो वो भी गर्म पड़ती है, वो भी क्या करती है, एसिडिटी करती है। ज्यादा खाओ तो अल्सर कर सकती है, आपको वीकनेस ला सकती है। तो हर चीज का नुकसान है, हाँ हर चीज का नुकसान है। तो आप किसी भी बीमारी में से बाहर आने के लिए हाँ ये चीजों का हर रोज प्रयोग मत कीजिए, भले वो आयुर्वेद हो, हर रोज मत कीजिए, ठीक है। जरूरत हो तब आप कीजिए, इसके अलावा मत कीजिए। तो आयुर्वेद में भी समाधान है, लेकिन एलोपैथी से अच्छे है। एलोपैथी जितनी नुकसान करती है इतनी इसके हिसाब से बहुत कम करती है। तो आयुर्वेद में प्रोडक्ट्स है नहीं है, ऐसा नहीं है। योग बहुत बढ़िया है, रेगुलर योग कीजिए तो पेट साफ रहेगा। पेट को हिलाने की ज्यादा प्रक्रिया कीजिए, हाँ अग्निसार क्रिया, पेट अंदर बाहर अंदर बाहर अंदर बाहर करने का जो होता है, जिसको अग्निसार बोलते हैं, वो आप ज्यादा कीजिए। हाँ पेट को घुमाओ, नोली क्रिया सीख लो, तो वो सब आपके आंतों के अंदर हाँ, कचरा इकट्ठा ही नहीं होने देगा, मल को धक्का मार के जल्दी बाहर निकालने का रास्ता आसान कर देगा। तो योग रेगुलर करना चाहिए, हाँ वो बहुत अच्छा है, हर रोज कीजिए। आप खान पीन में ध्यान रखो या तो योग करो, दोनों के अलावा तीसरा कोई रास्ता नहीं है। या तो योग करो या तो आहार भी ध्यान रखो, या योगाहार करो। योगाहार यही आहार है, यही योग है। आप आहार में ध्यान रखो, वो से इससे बड़ा योग ही नहीं है। सबसे बड़ा योग है आहार में ध्यान रखो, तो आपको कुदा कूद हा हा करने की जरूरत नहीं पड़ेगी बगीचा में जाके। तो योगाहार में सिंपल सा है, चबा के खाने की आदत डाल दीजिए तो नहीं गैस होगी, नहीं गैस एसिडिटी होगी, नहीं कब्ज होगी, कुछ नहीं होगा। चबा के खाइए। हाँ तो हमारी सिस्टम में खाने का एक टाइम फिक्स कर लो, आठ से दस घंटे के बीच में खाइए। मेहनत ज्यादा करते हो तो दस घंटा खाइए या बारह घंटा खाइए, बाकी के बारह घंटा मत खाइए। मेहनत करते हो तो, कुछ नहीं करते हो, रिटायर हो, आराम वाली जिंदगी है, ऑफिस घर और ऑफिस के अलावा गाड़ी में जाना है, शारीरिक श्रम ही नहीं है, तो उनको तो आठ घंटे के बीच में ही खाना चाहिए, चबा चबा के खाना चाहिए। अच्छा, वजन वाला खुराक कम खाना चाहिए, वजन वाला जो पानी में डालो और नीचे बैठ जाए, क्योंकि भारी खुराक जो होता है वो भी कॉन्स्टिपेशन करता है।
तो वो कम खाना है आपको, ठीक है। और एनिमा लेते रहिए। तो हमारी सिस्टम में एनिमा आठ घंटे के बीच में खाना, आधा से ज्यादा कच्चा खाना, आधा से ज्यादा, हाँ, इसमें पत्ती सब्जी फल ज्यादा कच्चे ही खाने हैं, आधा से कम आपको पकाया खाना है। दालें कम खाइए तो ये गैस एसिडिटी कम करेंगे, ठीक है। डेयरी प्रोडक्ट तो छोड़ दीजिए, वेजिटेबल्स के डेयरी प्रोडक्ट मिल्क बनाइए, उसकी आइटम बना के खाइए, लेकिन गाय भैंस की दूध वाली चीजें मत खाइए। तो ये हमारी योगाहार की जो सिस्टम है उसमें तो इसका सबसे उत्तम तरीका है, वजन भी कम कर लेता है और कोई समस्याएं आती नहीं है। योगाहार में सबसे अच्छा ध्यान क्या रखना है, तो ये तीनों कब्ज, गैस, एसिडिटी तीनों को लिए उत्तम है एनिमा। हर रोज एनिमा ले सकते हो, हर रोज ले सकते हो, कोई नुकसान नहीं है, हम हर रोज इस्तेमाल करते हैं। एनिमा तीन प्रकार का आता है, एक डब्बा भी आता है, एक पंप भी आता है, ऐसे दबा पंपिंग करके आप एनिमा शरीर के अंदर पानी पहुंचा सकते हो दबा दबा के। और तीसरा होता है डायरेक्ट नल में लगाने वाला एनिमा सेट, सीधा नल में लगाया, नल चालू किया और सीधा पाइप अंदर लगाया, हाँ, लेकिन वो होशियार लोगों के लिए है। तो एनिमा सबसे उत्तम है कॉन्स्टिपेशन और गैस जैसी समस्याओं के लिए। एसिडिटी में जिनको एसिडिटी है वो कच्चे में खट्टी और तीखी चीज मत खाए, ये उनको थोड़ा परहेज करना है। कच्चे में भी ध्यान रखना है, क्योंकि एसिडिटी वाले है, खट्टा खाओगे तो एसिडिटी जल्दी ठीक नहीं होगी, तीखी चीजें मसाले ज्यादा खाओगे तो भी एसिडिटी जल्दी ठीक नहीं होगी। तो ये दो चीज आपको ध्यान रखना है। पेट साफ करने के लिए दूसरी आइटम है आंवला है। आप हरी पत्तियों के रस के साथ अंदर आंवला डाल दीजिए तो आपका पेट अच्छी तरह साफ हो जाएगा। एसिडिटी वाले आंवला नहीं डाले, एसिडिटी वाले सिर्फ। दूसरा है त्रिफला, मल शुद्धि, और एक विदेशी नमक आता है जिसको एप्सम सॉल्ट बोलते हैं। वो एप्सम सॉल्ट तो बहुत बढ़िया है, लेकिन वो हर रोज नहीं लेना है, महीने में एक या दो बार ही लेना है। लेकिन वो आपकी आंतों को इतनी बढ़िया तरीके सफाई कर लेते हैं कि आपकी आंतों की जो चिकास होती है वो एकदम साफ हो जाती है। तो महीने में एक आध बार, पंद्रह दिन में एक आध बार वो आप ले सकते हो। तो उपयोगी प्रोडक्ट में एनिमा कैसे लेना है उसका हमारा वीडियो भी है यूट्यूब चैनल पे, तो वो भी आप देख लीजिए। डब्बा आता है। दूसरा होता है पंप, ऐसे ऐसे दबा दबा के आप पानी को अंदर डाल सकते हो, तो एनिमा का पंप आता है। हमारी YouTube channel पे प्रोडक्ट का एक पूरा स्पेशल वीडियो बनाया है, हर प्रोडक्ट कैसे इस्तेमाल करनी है, किसको करनी चाहिए, तो ये सारी बातें बताता है। तो वो आप मुझे व्हाट्सएप करोगे मेरे नंबर पे तो रिटर्न मैसेज में आपको वो लिंक आ जाएगा, वो क्लिक करोगे तो आपको उपयोगी प्रोडक्ट वाला वीडियो का लिंक मिल जाएगा, या तो यूट्यूब पे सर्च करना पड़ेगा, ये यहाँ से सीधा मिल जाएगा आपको। तो एनिमा का पंप आता है, हाँ, तीसरा ऑप्शन है डायरेक्ट नल, सीधा नल में हमने एक यूनिवर्सल एडाप्टर भी दिया हुआ है। नल कोई भी साइज का हो आपको इसमें फिटिंग हो जाएगा, तो आप सीधे नल वाला एनिमा प्रयोग कर सकते हो। एनिमा कैसे लेना है उसका ये चित्र है। आपको आगे झुक जाना है, डॉगी पोज करना है, माथा नीचे रखना है, पीछे वाला ऊंचा हिस्सा रखना है। तो आप इस तरह एनिमा लोगे तो आपकी पेट की सफाई बहुत बढ़िया तरीके से हो जाएगी। मल शुद्धि पाउडर अद्भुत है, लेकिन बहुत स्ट्रांग है। हाँ, इसमें सोनामुखी, संचर, हिमज, अजमो, सूंठ, हरियाली और हरड़े, ये सारी चीजों का कॉम्बिनेशन करके हमने ये पाउडर ऐसा तैयार करवाया है कि आपको एक ही चम्मच एक गिलास पानी में रात को सोने के टाइम लेना है, पी के सो जाना है खाने के दो घंटे बाद। तो सुबह में आपका पूरा छोटी आंत का कचरा बड़ी में चला जाएगा और सुबह में आपको बिना अलार्म उठाएगा, हाँ, आपको तुरंत उठाएगा और पेट साफ करवा देगा। लेकिन ये हर रोज नहीं लेना है, हफ्ते में दो या तीन बार आप ले सकते हो जिसको कॉन्स्टिपेशन ज्यादा रहता हो। और एक चम्मच से ज्यादा नहीं लेना है, और दो ले लिया तो दूसरे दिन ऑफिस नहीं जाने देगा, ये भी आपको ध्यान रखना है। तो मल शुद्धि हर रोज नहीं लेना है। त्रिफला आप हर रोज ले सकते हो, लेकिन उसका इतना सफाई ज्यादा अच्छा नहीं है जितनी मल शुद्धि पाउडर करता है। त्रिफला आप एक चम्मच ले लो, दो चम्मच ले लो, इतना कोई भारी नुकसान नहीं है। हाँ, हर रोज ले सकते हो। अच्छा, आप रात को सोने के टाइम त्रिफला लोगे तो आपका कॉन्स्टिपेशन की समस्या कम करेगी थोड़ा, इसमें आपको राहत करेगी, ठीक है। लेकिन वही त्रिफला आप सुबह में लोगे, इसलिए रात को लोगे तो कॉन्स्टिपेशन कम होगा तो वजन कम होगा। अच्छा, यही त्रिफला आप सुबह में ले लोगे शहद के साथ चाट के, तो वो आपका वजन बढ़ाने में मदद करेगा। तो जो लोग दुबले पतले हैं, वजन बढ़ाना है सुबह में चाटे, और जिसको वजन कम करना है वो रात को ले। तो ये त्रिफला दो तरह काम में आता है, तो ये भी आप प्रयोग कर सकते हो। एप्सम सॉल्ट है जिसको विदेशी नमक बोलते हैं, ये मैग्नीशियम सल्फेट होता है, ऑनलाइन भी मिलता है और हमारे पास से भी जरूरत है तो मंगवा सकते हो। तो ये बहुत अद्भुत सफाई करने वाला मीठा है, नमक है। तो आपको एक ग्लास में एक चम्मच, हाँ, पंद्रह दिन या महीने में एक आध बार, हर रोज नहीं, हाँ, पंद्रह दिन या महीने में एक बार आप इसका प्रयोग कर सकते हो। तो इससे क्या होता है कि आपकी छोटी जो तीस फीट लंबी छोटी आंत है उसके अंदर जो चिकास हो चुकी है, तो चिकास से क्या होता है, हम जो खुराक खाते हैं वो खुराक एब्जॉर्ब नहीं होता है। हाँ, एब्जॉर्ब नहीं होता है। जैसे हमारी किचन की सिंक के अंदर नीचे वेस्ट पाइप होती है, तो ये वेस्ट पाइप के अंदर जो चिकास हो जाता है तो लेयर हो जाता है चिकास का। तो फिर क्या होता है, तो ऐसी लेयर हमारी छोटी आंत में हो जाती है और वो लेयर के कारण हम जो खाते हैं वो शरीर नहीं लेता है, पीछे निकल जाता है। हाँ, शरीर एब्जॉर्ब करे आ, कर नहीं सकता और बाहर निकल जाता है। तो कई लोग आपने देखे होंगे, हाँ, मोटे पतले हैं, दुबले हैं, खाते हैं तीन गुना, वजन नहीं बढ़ता है, तो उनकी आंतों में ऐसी चिकास हो जाती है। तो उसको साफ करने का एक ही तरीका है, ये विदेशी नमक, ये मैग्नीशियम सल्फेट अद्भुत होता है। तो ये हमारे संचर सेंधा नमक जैसा ही होता है, लेकिन इसमें मैग्नीशियम सल्फेट ज्यादा होता है, तो ये अद्भुत सफाई करके देता है। हम लीवर क्लिंजिंग के प्रयोग में ये मैग्नीशियम सल्फेट का प्रयोग करवाते हैं, ठीक है। तो ये अद्भुत होता है, पंद्रह दिन में एक बार एक चम्मच या महीने में एक बार आप इससे आपकी आंतों की सफाई कर सकते हो। एक ग्लास पी लोगे तो आपकी एक दो बार आपको टॉयलेट करवा लेगा, सफाई हो जाएगी। हाँ, जो जो जिनको ज्यादा मोटे है और ज्यादा प्रॉब्लम है तो एक एक घंटे के अंतराल में दो बार ले सकते हैं, ऐसा नहीं है एप्सम सॉल्ट को, ठीक है। आंवला भी आपको पेट साफ करने के लिए अच्छा काम करता है, तो आप हरी पत्तियों का या फ्रूट के रस के साथ, सलाद के जूस के साथ आंवला पाउडर आप इस्तेमाल करोगे तो आपकी आंतों में कचरा इकट्ठा नहीं होगा। तो आंवला अद्भुत बॉडी डिटॉक्सर है। ये खाने में हर रोज खट्टी चीजों में आंवले का प्रयोग करना अच्छा है दूसरी खट्टी चीजों के हिसाब से। काम की बातों में ये प्रोडक्ट जो बताए वो सारे प्रोडक्ट हमारे पास उपलब्ध है, आप ऑनलाइन मंगवा सकते हो, ऑर्डर करके हमको व्हाट्सएप करोगे तो रिटर्न में आपको हम मिल जाएगी उसकी लिंक। काम की बातों में हाँ, ओपिनियन यानी कि राय, किसी भी बात की राय, आपको आप, ये चर्चा चल रही है कि एलोपैथी अच्छी या आयुर्वेद अच्छा, तो ये ओपिनियन जो होता है वो हाँ, घड़ी जैसा होता है, रिस्ट वॉच। हम घड़ी कांडा घड़ियाल पहनते हैं ना, हाँ, कलाई की घड़ी, तो इसकी तरह है। हर घड़ी दूसरों से अलग समय दिखाती है, किसी का फिक्स नहीं होता है। आप आपका चेक करोगे तो 10 बजे एक मिनट हुई होगी, दूसरे का चेक करोगे तो 10 में दो मिनट बाकी होगी, तीसरे का वो चेक करोगे तो 10 ऊपर पांच मिनट हो गई होगी। हर एक का अलग होता है। तो हर घड़ी दूसरों से अलग समय दिखाती है, फिर भी सभी लोग मानते हैं कि उनका समय ही सही है। हाँ, मेरी घड़ी बता रही है वही सही है, वो ऐसा हर व्यक्ति मानता है। तो ये जो है आपको ओपिनियन जो है, राय, वो हर व्यक्ति की अलग होती है। आप एलोपैथी वाले को बोलोगे तो वो अपनी राय देंगे कि नहीं मैं सही हूँ, हाँ आयुर्वेद वाले बोलेंगे मैं सही हूँ, ठीक है।
तो जैसे राय अलग अलग हर एक की होती है और हर व्यक्ति अपने को सही मानता है, तो ये इसी के ये ये मेंटालिटी के कारण ही ये एलोपैथी और आयुर्वेद वाले के बीच में झगड़ा चल रहा है। अपनी अपनी को ऊंचा रखते हैं, सामने वाले की जो अच्छी बातें है उसको समझते ही नहीं। हर व्यक्ति, हर सिस्टम की अपनी एक स्पेशलिटी है। आयुर्वेद वाले अपनी जगह अच्छे हैं कई जगह, कई बीमारियों में, और एलोपैथी वाले कई जगह बहुत अच्छे हैं। वो आयुर्वेद नहीं कर सकता, वो एलोपैथी कर सकता है, और जो एलोपैथी नहीं कर सकता वो आयुर्वेद वाले कर सकते हैं। तो दोनों अपनी जगह सही है। तो जीवन भी ये ऐसा ही है, जीवन भी ये पियानो जैसा है। पियानो में दो ही की होती है, एक ब्लैक होती है, एक सफेद होती है। तो सफेद की खुशी के क्षण है और काली जो है वो दुख के क्षण है। हमारे जीवन में खुशी और दुख दोनों आते रहते हैं, लेकिन याद रहे कि मधुर संगीत देने के लिए दोनों चाबियां, हाँ, ये पियानो की सफेद और काली दोनों एक साथ जब चलती है तभी मधुर संगीत पैदा होता है, इसके अलावा संगीत पैदा नहीं होता है। ठीक है, तो जीवन में आपको अकेला सुख कभी मिलने वाला नहीं है और अकेला दुख कभी नहीं मिलने वाला है। दुख है तो सुख आने वाला है, सुख है तो दुख आने वाला है। हाँ, ये और हाँ, हम देखते हैं लोगों को, अरे ये तो बहुत सुखी है, लेकिन उसके अंतरात्मा को पूछो तो वो बोलेगा कि मेरे जितना दुखी कोई दुनिया में नहीं है। आपको लगेगा कि ये तो सुखी है, लेकिन वो सबसे ज्यादा अपने आप को ही दुखी मानता होगा। तो ये हर हर व्यक्ति के जीवन का पहलू है। हाँ, जैसे दिन और रात आते जाते रहते हैं, ये ऐसी ही जीवन में दुख और सुख दोनों आते जाते रहेंगे, तभी आप जीवन का आनंद ले पाओगे, कुछ नया सीख पाओगे। इसके अलावा आप सीख नहीं पाओगे। हम ये, ये जीवन में इतना सीख चुके हैं, हाँ, इसीलिए ये सारी बातें हम आप, आपको बता सकते हैं। क्यों? क्योंकि हमको अनुभव हो चुका है लोगों का। हाँ, लोगों के लोगों ने हमको कितने कई प्रकार की हमारे साथ व्यवहार किया है, हमको दुख पहुंचाया है, और वही व्यवहारों को सीख सीख करके आज हम ये सारी बातें आपको बता सकते हैं। और अभी हम दुख से परे हो चुके हैं। हाँ, हमको किसी भी कोई कोई व्यक्ति कुछ बोल जाए, कोई हमारे साथ कोई भी गलत वर्तन करे, कुछ भी करे, हमको इसका कोई दुख लगता नहीं है, क्योंकि हमको सिखा दिया है जीवन ने। तो जो लोग कोरोना में फंसे थे, अभी भी उन लोगों को अशक्ति है, रिकवरी नहीं आई है, उन लोगों के लिए ये कोरोना रिकवरी किट है, वो आप मंगवा लीजिए। वो सारी काम की चीजें हैं जो आपको जल्दी बॉडी को रिकवर कर लेंगे।
अमेज़न पे हमारी किंडल अमेज़न पे ई बुक अवेलेबल है, रेसिपी की भी है और योगाहार की भी है। तो विदेशी में रहने वाले लोग किंडल अमेज़न ज़्यादा प्रयोग करते हैं तो उनके लिए है। फूड विथ लाइफ योगाहार नाम की हमारी दूसरी यूट्यूब चैनल है, जहां हम अच्छी अच्छी खाने पीने की चीज़ें रखते हैं, तो आप वो देखिए और अच्छी चीज़ें बना के हर रोज़ आनंद करके खाइए। और आप कहीं भी कुछ प्रिंट करवाते हो तो ये छोटा सा सोशल मैसेज आप प्रिंट करवाइए, आपके कार्ड है, लीफलेट है, जो भी है, स्टिकर है, जो भी है, तो इससे आपको आ, आपके हाथों समाज सेवा का एक उम्दा काम होता रहेगा। ठीक है, तो कल हम दोबारा दूसरे प्रश्नों के साथ आगे चर्चा में आएंगे। तब तक नमस्कार। आप मेरे वीडियो देख के मेरी बातों में कुछ भी आपको लगता है तो आप कमेंट में लिख सकते हो या मुझे व्हाट्सएप कर सकते हो। ठीक है, ये प्रश्नोत्तरी की चर्चा पूरी हो जाएगी, सवाल जवाब, बाबा के सवाल की चर्चा, फिर हम प्रश्नोत्तरी चालू करेंगे हमारी हर रोज की वीडियो सेशन में। तो कल दोबारा मिलेंगे, तब तक नमस्कार।